coaching centre में आपका स्वागत है। आइए हम लोग देखते हैं biology class 10 का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें हम लोग जैव प्रक्रम पढ़ेंगे और उसके अंदर विशेष तौर पर हम लोग पोषण के बारे में पढ़ेंगे। ये वॉल्यूम फर्स्ट है, इसके आगे आपको बहुत सारे क्वेश्चन का Collection दिया जाएगा जो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। ठीक है, आइए सबसे पहला क्वेश्चन जो है हम लोग देखते हैं, निम्न में कौन जैव प्रक्रम का हिस्सा है? पोषण, श्वसन, परिवहन। क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। इनमें क्या हो जाएंगे? इनमें सभी हो जाएंगे। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये वाला। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में कौन सजीव नहीं है? मानव, पशु पक्षी या संगणक या इनमें से इनमें कोई नहीं था। आपका आंसर क्या हो जाएगा? कंप्यूटर। संगणक, कंप्यूटर को ही हिंदी में क्या बोलते हैं? संगणक। तो ये क्या है? सजीव नहीं है, ये है मानव निर्मित चीज। जीवों में पाई जाने वाली गति किस प्रकार की होती है? तो या किस स्तर की होती है? देखिएगा, बृहत, आणविक या औसत या इनमें से कोई नहीं था। आपका हो जाएगा जीवों में पाई जाने वाली गतियाँ क्या होती है? आणविक स्तर की यानी सूक्ष्म स्तर की होती है। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया सबसे तेजी से किस रंग में होती है? तो सबसे तेजी से किस रंग में होती है? तो आपका आंसर हो जाएगा लाल रंग में। आगे देखिए, प्रकाश संश्लेषण क्रिया पौधे के किस भाग में होती है? तो देखिएगा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधे के पत्ते में होता है, क्योंकि पत्ते में ही क्लोरोफिल होता है। ठीक है, और क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश को अवशोषित कर लेता है, खींच लेता है। चलिए नेक्स्ट देखिए, पौधे किस विधि से अपना भोजन तैयार करते हैं? तो पौधे अपना भोजन किस विधि से? प्रकाश संश्लेषण विधि से तैयार करते हैं। देखिए, किस, अब अगला क्वेश्चन है, किस पौधे में मृतजीवी पोषण पाया जाता है? तो पौधा बोल रहा है तो मृतजीवी जो सड़े गले चीज़ों से अपना भोजन प्राप्त करता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसमें? गोबर छत्ता हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गोबर छत्ता, जिसे मशरूम भी बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए, क्लोरोफिल के एक अणु में किस धातु का परमाणु पाया जाता है? तो किसका हो जाएगा? याद रखेंगे आप, मैग्नीशियम का। इसका संकेत क्या है? एम जी है। इसका परमाणु संख्या बारह होता है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन ग्लूकोज का सूत्र है? तो ग्लूकोज का फार्मूला क्या हो जाएगा आपका? आ, क्या हो जाएगा? सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ये वाला हो जाएगा। याद रखेंगे आप। परमाणुकता पूछेगा तो सभी परमाणुओं की संख्या को जोड़ दीजिएगा, छः बारह अठारह छः चौबीस हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, पौधों में ग्लूकोज का निर्माण किस विधि से होता है? तो किस विधि से हो जाएगा? तो भोजन किस विधि से बनाता है? प्रकाश संश्लेषण विधि से, तो उसी विधि से पौधों में ग्लूकोज का निर्माण हो जाता है, जो उसके लिए ऊर्जा का काम करती है। नेक्स्ट देखिए, स्वपोषी भोजन के लिए आवश्यक है क्या क्या? तो क्लोरोफिल, सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड और जल, तथा ऑप्शन है इनमें सभी। तो सब के सब आवश्यकता है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें सभी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, किसे प्रकाश संश्लेषी अंगक बोलते हैं? अंगक है तो अंगक हो लास्ट में क है तो क वाला आंसर यानी हरित लवक हो जाएगा। आपका आंसर क्या हो जाएगा? हरित लवक। लेकिन अंग बोलता प्रकाश संश्लेषी अंग, तो आपका क्या आंसर होता? पत्ता। तो यहाँ अंगक है तो क्या आंसर हो जाएगा? हरित लवक। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन बोलता है, हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो आपका आंसर हो जाएगा क्वांटासोम। क्या हो जाएगा? क्वांटासोम। नेक्स्ट देखिए, वायुमंडल के सर में सर्वाधिक किस गैस का परसेंटेज है? वायुमंडल में किस गैस का परसेंटेज है? तो आपका आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नाइट्रोजन। इस तरह एन टू हो जाएगा, इस तरह। चलिए नेक्स्ट देखिए, ग्लूकोज की परमाणुकता कितनी होती है? तो ग्लूकोज की परमाणुकता बताए हैं कितना आपको? चौबीस। फार्मूला है देखिए सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, और सभी परमाणुओं को जोड़ दीजिए, वही परमाणुकता हो जाएगी ग्लूकोज की। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश संश्लेषण के लिए कम से कम कितने पदार्थ की आवश्यकता है? तो देखिए क्लोरोफिल, सूर्य का प्रकाश, जल, और अब चीज़ क्या चाहिए एक आपको, एक, एक आपको चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड। तो इस प्रकार से क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर चार हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण इकाई किसे कहा जाता है? प्रकाश संश्लेषण इकाई किसे कहेंगे? जल को या क्लोरोफिल अणु या कार्बन डाइऑक्साइड या सूर्य प्रकाश। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्लोरोफिल अणु को। क्लोरोफिल अणु को ही क्या कहते हैं हम लोग? प्रकाश संश्लेषण इकाई कहते हैं। निम्न में किसमें स्वपोषण पाया जाता है? तो निम्न में किसमें स्वपोषण, खुद से भोजन बनाता है कौन? मनी प्लांट, गुलमोहर, हरा पौधा, इनमें सभी। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? हरे पौधे। लेकिन मनी प्लांट और गुलमोहर भी तो हरा पौधा के श्रेणी में ही आता है। तो इस प्रकार से आपका राइट आंसर जो होगा इनमें सभी होगा। क्या होगा? इनमें सभी, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन पौधे अपने भोजन के लिए दूसरे पौधे पर निर्भर रहते हैं? अमरबेल, छुई मुई, क्रोटन, इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अमरबेल। अमरबेल क्या है? एक लता है जो पौधों के ऊपर क्या करती है? छा जाती है और उससे अपना भोजन क्या करती है? प्राप्त करने लगती है। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में उपोत्पाद के रूप में क्या बनता है? तो बाई प्रोडक्ट क्या बनता है? ऑक्सीजन बनता है, जो हम लोगों को मिलता है। तो पौधे प्रकाश संश्लेषण विधि विधि से ही हम लोगों को ऑक्सीजन देते हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन स्वपोषी है? तो कवक, अमरबेल, गोबर छत्ता, हरे पौधे हैं। तो स्वपोषी आपका आंसर क्या हो जाएगा? स्वपोषी में हरा पौधा जितना है सो क्या है? स्वपोषी है। और अमरबेल स्वपोषी नहीं है, वो क्या है? दूसरे पर निर्भर रहता है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में किसे प्रकाश संश्लेषी अंग कहते हैं? एक क्वेश्चन ऐसा ही पहले आया था, उसमें अंगक था, तो अंगक बोलता तो क्या होता? हरित लवक अंग बोला है तो क्या हो जाएगा आपका? आपका आंसर हो जाएगा पत्तियाँ। क्या हो जाएगा आपका आंसर? पत्तियाँ। राइट आंसर जो हो जाएगा हो जाएगी पत्तियाँ। नेक्स्ट देखिए, इनमें किसकी मदद से अमीबा अपना भोजन ग्रहण करता है? देखिएगा तो कूटपाद अमीबा का खास अंग है जिसके मदद से वो अपना भोजन क्या करता है? ग्रहण करता है। और उसमें भोजन का जो पाचन होता है वो भोजन रसधानी में होता है। लेकिन यहाँ क्या हो जाएगा आंसर? कूटपाद होगा, जिसके मदद से भोजन अमीबा ग्रहण करता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, पौधे किस प्रक्रिया से ऑक्सीजन मुक्त करते हैं? तो किस पौधे से, किस विधि से? तो आपका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? श्वसन, उत्सर्जन, परिवहन या प्रकाश संश्लेषण। तो आपका आंसर हो जाएगा प्रकाश संश्लेषण। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण। नेक्स्ट देखिए, वे पौधे जिनका पोषण सड़ी गली चीज़ों पर निर्भर करता है कहलाता है। तो क्या हो जाएगा वो? सड़ी गली चीज़ है, नाम से ही स्पष्ट है, मृतजीवी। क्या कहलाता है? मृतजीवी। चलिए धन्यवाद आप हमारे नए वीडियो को देखने के लिए। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि हमारा जो भी नया अपडेट आए सबसे पहले आपके पास जाए। धन्यवाद। जय हिंद।